आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार, एकदम क्रिस्पी और टेस्टी chicken spring roll की रेसिपी, जो कि रमज़ान में हर घर में इफ्तार पे बनता है और सभी को बहुत पसंद आता है। मैं इस वीडियो में आपको इसे स्टोर करके रखना भी बताएंगे। तो चलिए इस chicken spring roll को बनाना देख लेते हैं।
तो सबसे पहले मैं एक कढ़ाई में थोड़े से तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब मैं इसमें वन टीस्पून चॉप किया हुआ अदरक, वन टीस्पून चॉप किया हुआ लहसुन, दो हरी मिर्च को बारीक काट के अब इसमें रख कर इसे थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। जब ये फ्राई हो जाएगा तब इसमें हाफ कप कैबेज को भी बारीक काट कर इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें एक कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च को भी एकदम बारीक चॉप करके इसमें रखना है और एक प्याज को भी इसमें चॉप करके ऐड कर देंगे
और एक गाजर को भी इसी तरह बारीक काट कर इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए, इन सारी सब्जियों को इसमें रख कर अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, इसे मीडियम फ्लेम पर इस तरह मिक्स करते हुए इसे कुक कर लेना है पाँच मिनट के लिए। तो देखिए, ये पाँच मिनट में थोड़ा गल भी जाएगा। तो पाँच मिनट के बाद अब इसमें मैं वन कप चिकन को बॉईल करके इसे ग्रेट करके इसमें ऐड कर देंगे। चिकन रखने के बाद भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर वन टीस्पून चिकन मसाला का पाउडर ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून इसमें रेड चिल्ली का पाउडर ऐड करेंगे। अब मैं यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और वन टीस्पून इसमें विनेगर ऐड करेंगे और one teaspoon dark soya sauce add करेंगे। तो देखिए, अब इन सबको अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब ये सारे मसाले रखने के बाद मैं इसे फिर से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे और कुक कर लेंगे ताकि ये सारा मसाला भी अच्छी तरह से भुन जाए, इसकी स्मेल भी ख़त्म हो जाए। जब ये अच्छी तरह से भुना जाएगा तब इसमें थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन भी ऐड कर देंगे।
अब इसे भी रख कर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये स्टफिंग अब बन के रेडी है। मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दे रही हूँ। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा मैदा और पानी डालकर एक घोल तैयार कर ली हूँ। तो इसे साइड में रख लेंगे। अब चलते हैं रोल बनाने। तो देखिए मैं यहाँ पे एक रोल की शीट ले रही हूँ। अब इसे इस तरह रख कर इसमें जो स्टफिंग तैयार करे थे, अब इस रोल की शीट में टू टीस्पून स्टफिंग डालेंगे। तो देखिए इस तरह लंबा शेप करके भी रख देंगे। उसके बाद देखिए इस तरह हाथों से एकदम टाइटली दबाते हुए रोल करना है। उसके बाद जो मैदा का घोल तैयार कर रहे थे उसे ब्रश से इस तरह साइड में लगा देंगे। तो देखिए इस तरह साइड में लगा दें। अब इसे दोनों साइड से में भी लगा देंगे। फिर दोनों साइड से इस तरह मोड़ कर इसे एकदम टाइटली रोल करना है। अगर टाइटली रोल नहीं करेंगे तो ये खुल जाएगा। तो देखिए इस तरह एकदम टाइटली मोड़ते हुए एक रोल का शेप बना लेना। तो ये देखिए रोल बन गया है। ये इसे आप इतना टाइटली ये बना है कि आप इसे फ्राई करेंगे तो ये खुलेगा नहीं। इसी तरह सारे रोल की शीट को स्टफिंग भर के रोल तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे दूसरा भी आपको बना के दिखा दी। इसी तरह मैं सारे रोल बना के तैयार कर ली हूँ। इस स्टेज पे आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो देखिए मैं एक एयर टाइट कंटेनर बर्तन ली हूँ, उसमें ये सारे रोल को रखकर आप इसे फ्रीज़र में रखकर हफ्ते या दस दिन के बाद भी फ्राई करके खा सकते हैं। तो चलिए मैं इसे अब फ्राई कर लेती हूँ। मैंने एक फ्राई पैन में तेल को पहले से अच्छे से गर्म करके मैं इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर का भी अच्छे से पक जाएगा और ऊपर से भी एकदम क्रिस्पी होगा। तो देखिए ये एक साइड हो गया, इसे अलटते पलटते चारों साइड से फ्राई कर लेना है। तो देखिए इसका कलर बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। ये ऊपर से कितना क्रंची क्रिस्पी लग रहा है, अंदर से फीलिंग इसकी उतनी मज़ेदार बनके रेडी हुई है। तो आप इस रेसिपी को इफ्तार पे ज़रूर ट्राई करें।
I hope कि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।